जी नमस्कार, मैं डॉक्टर अरुण आपके चैनल puratanvigyaan पर फिर से हाजिर हूँ। हमारे शरीर के अंग इतने बहुमूल्य अमूल्य हैं, मार्केट में नहीं मिलता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमारी छोटी-छोटी सी गलतियों के कारण वो अंग को हानि पहुंचता है और बाद में हम बहुत पछताते हैं। तो एक छोटी सी परिचर्चा है। परिचर्चा शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें, लाइक शेयर करें और कमेंट्स ज़रूर दें। तो शुरू करते हैं कि हम अपने शरीर के अंगों को स्वयं क्षति कैसे पहुंचाते हैं या अपने शरीर के अंगों को क्षति पहुंचने से कैसे बचा सकते हैं। इन दोनों सवालों का जवाब इसी में है। जो हम करते हैं उससे क्षति पहुंचती है। अगर हम थोड़ी सी सावधानी बरतें, कुछ उसके लिए पॉजिटिव वे में जाएं, तो उन अंगों को क्षति पहुंचने से, नुकसान पहुंचने से हम बचा सकते हैं। तो सबसे पहली बात शुरू करते हैं, स्टोमेक। स्टोमेक को क्षति पहुंचती है कब? जब हम सुबह का नाश्ता नहीं खाते हैं। जी, स्टोमेक को क्षति पहुंचती है जब हम सुबह का ब्रेकफास्ट नहीं लेते हैं। किडनी को, किडनी को क्षति पहुंचती है जब 24 घंटे में हम कम से कम 10 गिलास पानी नहीं पीते हैं। अगर हम 24 घंटे में 10 गिलास पानी नहीं पीते हैं, एवरेज 3 लीटर प्लस, तो हम अपने किडनी को स्वयं क्षति पहुंचा रहे हैं। गॉल ब्लाडर को क्षति पहुंचती है तब जब हम रात में 10:30 बजे तक सो न जाएं और सूर्योदय से पहले जग न जाएं। अगर हम 10:30 बजे तक सोते हैं, सूर्योदय के समय जगते हैं, हमारा गॉल ब्लाडर सुरक्षित है। अगर हम लेट नाइट सोते हैं, लेट मॉर्निंग जगते हैं, तो निश्चित रूप से हम अपने गॉल ब्लाडर को क्षति पहुंचा रहे हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन को क्षति तब पहुंचती है जब हम बहुत ठंडा कोई चीज, पेय पदार्थ हो या फ्रीज में रखा हुआ कोई पेस्ट्री हो, आइसक्रीम हो, हम खाते हैं। लंग्स, फेफड़ा, लंग्स को क्षति पहुंचती है तब जब हम प्रदूषित वातावरण में सांस लेते हैं, धूल धक्कड़ वाले जगह पे सांस लेते हैं, या अगर हम धूम्रपान करते हैं तो इससे हमारे लंग्स को क्षति पहुंचती है। लीवर को क्षति पहुंचती है तब जब हम ज्यादा मात्रा में तली भुनी चीजें, जंक फूड, फास्ट फूड खाते हैं। हार्ट, हार्ट को क्षति पहुंचती है जब हम खाना में ज्यादा मात्रा में नमक और फैट खाते हैं। पेंक्रियाज को क्षति पहुंचती है कब? जब हम बहुत ज्यादा मात्रा में मीठी चीजें खाते हैं, स्वीट्स खाते हैं, चॉकलेट्स खाते हैं, मिठाइयाँ खाते हैं।
और आइज, आंख, आंख को क्षति पहुंचती है जब हम टीवी देखते हुए, मोबाइल देखते हुए, लैपटॉप पर काम करते हुए, कंप्यूटर पर काम करते हुए अपने रूम का मेन बत्ती बुताकर, अर्थात अगर हम डार्क स्पेस में, बाहर का वातावरण डार्क हो और सिर्फ हम स्क्रीन लाइट पर टीवी देखते हो, स्मार्टफोन चलाते हो, लैपटॉप चलाते हो, कंप्यूटर के डेस्क बोर्ड पर काम करते हो, तो हमें हमारे आँख को क्षति पहुंचती है। अतः जब भी ये काम करें, रूम का लाइट ऑन करके करें। ब्रेन को क्षति पहुंचती है कब? जब ब्रेन को क्षति पहुंचती है कब? जब हम नकारात्मक निगेटिव थॉट्स को प्रश्रय देते हैं अपने दिमाग में। इसलिए ब्रेन को क्षति होने से बचाना है तो हमेशा पॉजिटिव थॉट्स को अपनाइए। soul, आत्मा को क्षति पहुंचती है कब? जब हम अपने परिवार, अपने दोस्तों, अपने सगा संबंधों, अपने संतानों, अपने रिश्तेदारों का ख्याल नहीं रखते हैं और ठीक उलट वो परिवार वाले, वो हमारे औलाद, वो हमारे रिश्तेदार, वो हमारे मित्र अगर मेरी ख्याल भी नहीं रखते हैं, एक दूसरे का पूरक अगर नहीं है, तो हम अपने soul को क्षति पहुंचाते हैं। ये शरीर के जो अंग हैं बाजार में नहीं मिलते हैं। All these body parts are not available in the market. So take good care and keep your body parts healthy. अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। नमस्कार।